जय हिंद दोस्तों, आप सभी का FD क्लासेस में स्वागत है। आज हम 23 अप्रैल को जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चन को देखेंगे। यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट जरूर कर दिया करें। यदि आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए आज का पहला प्रश्न देखिए। छत्तीसगढ़ योग आयोग 25 अप्रैल 2023 को कितने नंबर का अपना स्थापना दिवस मनाने जा रहा है? तो इनका सही आंसर होगा छठवें नंबर का अपना स्थापना दिवस मनाने जा रहा है। याद रखेंगे, छत्तीसगढ़ योग आयोग 25 अप्रैल को छठवें स्थापना दिवस के अवसर पर राजधानी रायपुर के सुभाष स्टेडियम में एक दिवसीय सामूहिक विशेष योगाभ्यास कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। इसमें लगभग 2000 से अधिक प्रतिनिधि शामिल होंगे। रैली में योग आयोग के अध्यक्ष श्री ज्ञानेश शर्मा सहित रायपुर शहर के जनप्रतिनिधि शामिल होंगे। गौरतलब है कि समाज कल्याण विभाग के अंतर्गत संचालित छत्तीसगढ़ योग आयोग प्रदेश में योग के प्रचार प्रसार, नागरिकों को स्वस्थ व निरोगी जीवन शैली अपनाने, स्वास्थ्य के प्रति जन जागरूकता लाने के साथ प्रतिदिन नियमित योगाभ्यास को दिनचर्या में शामिल करने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं। नगर निगम क्षेत्रों में आयोग द्वारा निःशुल्क योगाभ्यास केंद्र भी खोले जा रहे हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए। प्रदेश में भैरव पहाड़ किस जिला में स्थित है? तो इनका सही आंसर होगा प्रदेश में भैरव पहाड़ जशपुर जिला में स्थित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। भैरव पहाड़ जशपुर जिला में स्थित है। जशपुर जिले के बड़े जैव विविधता वाले सुरक्षित जंगल भैरवदेव पहाड़ में आग लगी हुई है। याद रखेंगे, अभी चर्चा का विषय है क्योंकि वहाँ अभी आग लगा हुआ है। भैरव पहाड़ में प्रसिद्ध भैरव गुफा स्थित है, जिनका पुरातत्व के साथ धार्मिक महत्व भी है। पर्यटन को बढ़ावा देने हेतु भैरव पहाड़ के 5 किलोमीटर के दायरे को घेर कर आदर्श ग्राम सोंगड़ा के जंगल को इको लैब स्थापित किया गया था। यहाँ भीषण आग लगी हुई है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। उत्तर छत्तीसगढ़ का पहला मिलेट कैफे की शुरुआत किस जिला में किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा बलरामपुर जिला में शुरुआत की गई है। याद रखेंगे, रायपुर शहर के नालंदा परिसर में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने मिलेट कैफे का शुभारंभ किया है। छत्तीसगढ़ का पहला मिलेट कैफे रायगढ़ जिला में मई 2022 में और कोरबा में दूसरा मिलेट कैफे प्रारंभ किया गया है। याद रखेंगे, रायगढ़ में पहला मिलेट कैफे, छत्तीसगढ़ का पहला मिलेट कैफे रायगढ़ से प्रारंभ किया गया है। वही हाल ही में उत्तर छत्तीसगढ़ सरगुजा संभाग का पहला मिलेट कैफे बलरामपुर में प्रारंभ हो चुका है। रायपुर के इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय परिसर में भी मिलेट कैफे का प्रारंभ हो चुका है।
संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा मिलेट के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए वर्ष 2023 को मिलेट वर्ष घोषित किया गया है। याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आराम से पूछे जा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
बारह साल में एक बार होने वाले राजमड़ई कहाँ मनाया गया है? तो इनका सही आंसर होगा सुकमा जिला में बारह साल में एक बार होने वाले राजमड़ई मनाया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। बारह साल में एक बार होने वाले सुकमा राजमड़ई में मलक्का नगरी की मावली माता, छिंदगढ़ की मुसरिया माता समेत 440 गांव से पहुंचे देव विग्रह का स्वागत किया गया। इस दौरान बड़ी संख्या में भक्त मौजूद रहे। इस अवसर पर प्रदेश के उद्योग मंत्री कवासी लखमा भी मेले में पहुंचे और देवी दर्शन कर क्षेत्र के लिए अमन चैन और खुशहाली की दुआ की है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। आयुष्मान कार्ड पंजीयन कार्य में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए किस जिला को पुरस्कृत किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा कांकेर जिला को आयुष्मान कार्ड पंजीयन कार्य में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए पुरस्कृत किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए ध्यान देंगे। इन सभी पॉइंट को याद रखना है क्योंकि फुट वाले क्वेश्चन इसी से बनाए जाते हैं, इसलिए इसे जरूर याद रखिए। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना अंतर्गत कांकेर जिले में आयुष्मान कार्ड पंजीयन कार्य में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए कांकेर जिला को पुरस्कृत किया गया है। राजधानी रायपुर में आयोजित कार्यक्रम में प्रदेश के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री टी एस सिंहदेव द्वारा कांकेर जिले के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर अविनाश खरे एवं जिला परियोजना समन्वयक आयुष्मान भारत कांकेर श्री सनत पटेल को मोमेंटो एवं प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया है। याद रखेंगे, उल्लेखनीय है कि आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना अंतर्गत कांकेर जिले में सात लाख छत्तीस हज़ार आठ सौ छियासी हितग्राहियों का आयुष्मान कार्ड पंजीयन किया जाना है, जिसके विरुद्ध छः लाख बत्तीस हज़ार चार सौ चालीस हितग्राहियों का आयुष्मान कार्ड पंजीयन किया जा चुका है, जो लक्ष्य का छियासी दशमलव नौ प्रतिशत तथा छत्तीसगढ़ राज्य में सर्वाधिक है। याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखिए, नाचा ने छत्तीसगढ़ी बोली और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए किस ऐप्स को डिजाइन किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा छत्तीस कोष को डिजाइन किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए ध्यान देंगे। नॉर्थ अमेरिका छत्तीसगढ़ एसोसिएशन नाचा ने छत्तीसगढ़ी बोली और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए पहल की है। याद रखेंगे, नाचा के फुल फॉर्म को भी नॉर्थ अमेरिका छत्तीसगढ़ एसोसिएशन है। एसोसिएशन ने छत्तीस कोष नामक एक ऐप्स डिजाइन किया गया है। इस ऐप्स के जरिए लोग छत्तीसगढ़ी के शब्दों को अंग्रेजी में, अंग्रेजी के शब्दों को छत्तीसगढ़ी में ट्रांसलेट कर पाएंगे। शुरुआत में इसकी शब्द सीमा पच्चीस हज़ार रखी गई है।
शब्दों के सिलेक्शन के लिए एसोसिएशन ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी और पंडित रविशंकर विश्वविद्यालय के प्रोफेसर और स्टूडेंट की मदद ली गई है। याद रखेंगे, ऐप्स में छत्तीसगढ़ी संस्कृति, कला, साहित्य, नाटक आदि से संबंधित जानकारी होगी। साथ ही छत्तीसगढ़ी लैंग्वेज के ट्यूटोरियल वीडियोस भी इसमें शामिल किए जाएंगे। आगे देखिए, नाचा के प्रेसिडेंट गणेश कर ने बताया है कि आज तक किसी भी राज्य के एनआरआई संगठन ने ऐसा प्रयोग नहीं किया है। दो साल पहले इस ऐप्स पर काम किया गया है। पहले इसे मार्च में लॉन्च करने का प्लान था, लेकिन अब नाचा की टीम रायपुर आकर दस जून को इसे लॉन्च करेगी। याद रखना है, दस जून को इसे लॉन्च किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में राज्य सरकार द्वारा किसे नगर पंचायत बनाए जाने की घोषणा की है? तो इनका सही आंसर होगा पामगढ़ ग्राम पंचायत को राज्य सरकार द्वारा नगर पंचायत बनाए जाने की घोषणा की गई है। चलिए याद रखेंगे, ग्राम पंचायत पामगढ़ को जल्द ही नगर पंचायत बनाया जाएगा। वहाँ की जनसंख्या अभी वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार मात्र छः हज़ार चौंसठ है। हालांकि इन 12 वर्षों में यह बढ़ भी गई होगी, लेकिन पाँच साल पहले भाजपा सरकार के कार्यकाल में वहां के विधायक ने तत्कालीन सीएम डॉक्टर रमन से पामगढ़ को नगर पंचायत दर्जा दिलाने की मांग की थी, लेकिन उन्होंने दस हज़ार की आबादी का हवाला देकर टाल दिया था। लेकिन कांग्रेस सरकार ने फिलहाल उतने ही आबादी में बिना किसी दूसरे गांव को शामिल किए पामगढ़ को नगर पंचायत बनाने के लिए अधिसूचना 6 अप्रैल को जारी कर दी है। याद रखना है। अविभाजित मध्य प्रदेश में आखिरी बार ग्राम पंचायतों से नगर पंचायतों का गठन उन्नीस सौ बयानवे में हुआ था, इसे भी याद रखना है। इसके बाद बीच में नगर पंचायत नहीं बनाए गए हैं। आगे देखिए, 2000 में छत्तीसगढ़ का गठन होने के आठ साल बाद 3 सितंबर 2008 को यानी 16 साल बाद नई नगर पंचायतों का गठन किया गया था। इसमें उन गांवों को भी नगर पंचायत बनाया गया जिनकी संख्या दस हज़ार से कम थी। याद रखेंगे, नगर पंचायत बनाने के लिए न्यूनतम अर्हता इसमें दस हज़ार है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, काठमांडू में छत्तीसगढ़ से किसे एक्सीलेंट अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा रूना शर्मा को काठमांडू में छत्तीसगढ़ से एक्सीलेंट अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। याद रखेंगे, यह राष्ट्रीय स्तर का करंट अफेयर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान देंगे। काठमांडू में भारत के प्रतिनिधित्व करने वाली रूना शर्मा गैलेक्सी अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। नेपाल के केंद्रीय उद्योग वाणिज्य एवं आपूर्ति मंत्री रमेश रिजाल ने छत्तीसगढ़ की सामाजिक एवं सांस्कृतिक कार्यकर्ता रूना शर्मा को और एनजीओ, मीडिया, पर्यावरण, आर्ट एवं कल्चर तथा खेल जगत से जुड़े 35 लोगों को गैलेक्सी अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ राज्य लॉजिस्टिक नीति 2022 का संबंध किससे है? तो इनका सही आंसर होगा बीमार उद्योग को प्रोत्साहन देना। दूसरा है राज्य में उपलब्ध खनिज संपदा का समुचित दोहन करना, देश के कुल निर्यात में राज्य का योगदान बढ़ाना है। उपरोक्त सही है, याद रखेंगे तीनों पॉइंट सही है। चलिए ध्यान देंगे, राज्य सरकार द्वारा बीमार एवं बंद उद्योगों के लिए निवेश प्रोत्साहन नीति एवं औद्योगिक व वाणिज्यिक विकास के लिए राज्य लॉजिस्टिक नीति लागू की गई है। इससे बंद एवं बीमार उद्योग को प्रोत्साहन मिलेगा और वे बेहतर तरीके से संचालित हो पाएगा। राज्य में औद्योगिक विकास के साथ साथ वाणिज्यिक विकास को बढ़ावा देना, देश के कुल निर्यात में राज्य का योगदान बढ़ाना, राज्य में उपलब्ध खनिज संपदा का समुचित दोहन करने के उद्देश्य से छत्तीसगढ़ राज्य लॉजिस्टिक नीति 2022 लागू की गई है। याद रखेंगे 1 नवंबर 2019 से 31 अक्टूबर 2024 तक लागू की गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
पिछले वीडियो में हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि माँ महामाया शक्कर कारखाना केरता में कितने मेगावाट के विद्युत उत्पादन के कार्य का शुभारंभ किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा दो मेगावाट का उत्पादन शुरू किया गया है। अब आपके लिए आज का प्रश्न है, राज्य में कौशल्या मातृत्व योजना का शुभारंभ कब से किया गया है? तो इनका सही आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।